हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद, जय भारत। आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel M K science classes पर बच्चों। तो बच्चों, हमने पिछली क्लास में आपको सेल के बारे में बताया था, सेल का टॉपिक करवाया था, जिसमें हमने आपको सेल वॉल और सेल मेम्ब्रेन और सेल के कुछ क्वेश्चंस आपको कराए थे। तो आशा करता हूँ आपने सभी ने वो क्वेश्चंस एक बार रिवाइज किए होंगे, टॉपिक देखा होगा। तो बच्चों, आज की सेकंड क्लास क्लास होगी सेल की, और इसमें आज बचे हुए सेल के पार्ट्स को कंप्लीट करेंगे। ठीक है बच्चों, चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए बच्चों, स्टार्ट करते हैं। जल्दी से बच्चों लाइव आ जाएं फटाफट से, जल्दी से, जल्दी देखिए। देखिए आपसे पूछने लगे, देखिए आपसे पूछेगा कवकों, कवक को बोलते हैं फंगी, कवकों की कोशिका भित्ति, कवकों की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? तो आपको बताना है, यह बनी होती है बच्चों काइटिन। ठीक है जी, कवकों की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है बच्चों? काइटिन की बनी होती है। यदि आपसे पूछने लगे किसके बारे में, शैवालों के बारे में, शैवालों एल्गी होती है, एल्गी की सेम ऐसे लिखना है, कोशिका भित्ति जो होती है वो किसकी बनी होती है बच्चों? तो ये बनी होती है आपकी सेल्यूलोज प्लस में होता है हेमी सेल्यूलोज। ठीक है स्टूडेंट्स, इसकी बनी होती है सेल्यूलोज और हेमी सेल्यूलोज की बनी होती है बच्चों। ठीक है जी, चलिए आगे स्टार्ट करते हैं। एक टॉपिक है आपका सेल का ही, जिसको हम बोलेंगे क्या चीज, केंद्रक, जिसको बोलेंगे न्यूक्लियस। तो बच्चों इसके बारे में पढ़ेंगे, न्यूक्लियस के बारे में। देखिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सबसे पहले क्वेश्चन देखिए, कोशिका या सेल, कोशिका के केंद्रक की खोज किसने की? ठीक है जी, कौन कहे जाते हैं इसके जो एक्सप्लोरर हैं, कोशिका के एक्सप्लोरर कौन कहे जाएंगे? तो ये कहे जाते हैं रॉबर्ट ब्राउन। और ये क्या की थी इन्होंने 1831 ईस्वी में। इन्होंने कहा कि कोशिका के अंदर एक पार्ट होता है जिसको कहते हैं न्यूक्लियस। ठीक है बच्चों, इस न्यूक्लियस के बारे में रॉबर्ट ब्राउन ने बताया। ठीक है जी, आगे देखिए, जो केंद्रक होता है, केंद्रक न्यूक्लियस कोशिका का सबसे बड़ा भाग है। कैसा है बच्चों? कोशिका का सबसे बड़ा भाग, मतलब कि न्यूक्लियस जो होता है, nucleus is a biggest part of the cell. यदि मैं कोशिका के पार्ट की बात करता हूं तो कोशिका में सबसे जो बड़ा पार्ट होता है वो आपका बच्चों क्या होता है? आपका न्यूक्लियस होता है या केंद्रक होता है। ठीक है बच्चों, आगे देखिए, बात करते हैं केंद्रक को, केंद्रक को कोशिका का मुख्य भाग कहा जाता है। इसका मतलब nucleus is a main part of the cell. जो न्यूक्लियस होता है, वो जो केंद्रक होता है बच्चों, ये कोशिका का क्या होता है? सबसे मेन पार्ट होता है या सबसे क्या होता है? मुख्य पार्ट होता है जी। आगे तरफ चलिए बच्चों, देखिए बच्चों, सब कुछ समझ में आ रहा है ना आपको? बच्चों समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें भाई, इससे हमें भी मोटिवेशन मिलेगा आपके लाइक और शेयर सब्सक्राइब करने से। देखिए बच्चों, स्टार्ट करते हैं आगे तरफ। आगे देखिए बच्चों, आगे देखिए, आगे क्वेश्चन देखिए, देखिए, केंद्रक को कोशिका या सेल का प्रबंधक या हम कह सकते हैं मैनेजर भी कहा जाता है। क्या करता है? क्या कहा जाता है इसको? मैनेजर कहा जाता है बच्चों। किसको कहा जाता है? इस न्यूक्लियस को, इस केंद्रक को। कहते हैं भाई साहब मेन काम करने का जो होता है ना सेल के लिए, वो कौन काम करता है? आपका न्यूक्लियस कार्य करता है। आगे देखिए बच्चों, इसमें क्या होता है कि animal animal cell animal cell या एनिमल जंतु की जो कोशिका होती है, एनिमल सेल के अंदर न्यूक्लियस जो होता है या जो केंद्रक होता है, केंद्रक छोटा होता है। कैसा होता है? किसके मुताबिक? जो आपका प्लांट सेल का जो न्यूक्लियस होता है ना, उसके मुताबिक हम बात करें तो ये कैसा होगा? थोड़ा छोटा होगा। तो यदि हम यहाँ लिखेंगे कि प्लांट सेल का जो न्यूक्लियस होता है, प्लांट प्लांट सेल का न्यूक्लियस या जो केंद्रक होता है, ये बच्चों कैसा होता है? केंद्रक बड़ा होता है। ठीक है जी, क्या होता है? जो आपकी प्लांट सेल होती है उसमें न्यूक्लियस जो होता है ये क्या होता है? बड़ा होता है। और एनिमल सेल के अंदर जो न्यूक्लियस होता है वो बच्चों कैसा होता है? छोटा होता है। जल्दी से फटाफट से राइट डाउन करिए, फटाफट से, जल्दी से फटाफट राइट डाउन करिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आगे देखिए बच्चों, स्टार्ट करते हैं। आगे देखिए, आगे तरफ चलिए। आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। भाई साहब आप टेंशन ना लें, हमारी गारंटी है जितनी भी आपकी बायोलॉजी, आपका फिजिक्स रहेगी, आपकी केमिस्ट्री रहेगी, पूरा का पूरा सिलेबस मैं आपको यूट्यूब पर विदाउट कॉस्ट देने वाला हूँ भाई साहब। किसी भी एग्जाम के लिए कोई बच्चा तैयारी कर रहा हो, ठीक है जी, आप तैयारी कर सकता है। और सभी बच्चे अपनी एक फेयर नोटबुक बना लें और उसमें सारे चीज़ को क्या करे, राइट डाउन करे, लिखता रहे। ठीक है जी बच्चों, आगे चलिए दोस्तों, आगे तरफ चलते हैं। आगे देखिए, स्टार्ट करते हैं। देखिए क्या क्या गया है कि कोशिका के केंद्रक के अंदर क्या क्या चीज़ प्रेजेंट होती है। देखिए जो कोशिका का जो केंद्रक होता है, यहाँ थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ, इधर समझिए थोड़ा सा। जैसे मान के चलो आपने ये कोई भी सेल बना रहे हो, यहाँ पर देखिए बच्चों, ये होता है न्यूक्लियस। क्या होता है जी? न्यूक्लियस होता है जी, ठीक है जी। क्या होता है? न्यूक्लियस, जिसको हम बोलते हैं केंद्रक। ठीक है, तो इसमें कह रहा है कि इसके अंदर क्या क्या होता है, इस न्यूक्लियस के अंदर क्या क्या होता है। तो देखिए कोशिका के केंद्रक के अंदर क्या क्या पाया जाता है, डीएनए होगा, ठीक है जी, डीएनए होता है, क्रोमोसोम होता है जिसको हम बोलते हैं गुणसूत्र, ठीक है जी, डीएनए होता है, क्रोमोसोम्स होता है आपका, और क्या होता है आपका, होता है एक चीज केंद्रिका, ये भी किसके अंदर होता है, न्यूक्लियोलस, क्या बोलते हैं इसको, न्यूक्लियोलस बोलते हैं इसको, केंद्रिका। तो कोशिका के केंद्रक के अंदर क्या क्या होता है, डीएनए होगा, क्रोमोसोम होगा, और क्या क्या होगा भाई साहब आपका, न्यूक्लियोलस होगा। तो ये सारी चीजें जो होती है वो किसके अंदर पाई जाती हैं, केंद्रक के अंदर पाई जाती हैं। ठीक है जी बच्चों, आगे चलते हैं। अब देखिए थोड़ा सा और आगे की तरफ चलो, ये सारी चीज किसके अंदर पाई जाएंगी, इस केंद्रक के अंदर पाई जाती हैं। अब देखिए एक बार कहा गया था कि जो क्रोमोसोम होता है ये कैसी संरचना होती है, तो ध्यान रखना क्रोमोसोम, क्रोमोसोम एक धागे, धागे नुमा संरचना है। कैसा स्ट्रक्चर होता है इसका, धागे नुमा संरचना, इस प्रकार से ऐसे मान कर लीजिए। ठीक है जी, इसकी संरचना होती है, इस क्रोमोसोम की संरचना होती है जिसको हम बोलते हैं गुणसूत्र। क्या बोलते हैं बच्चों, गुणसूत्र। ठीक है जी, तो हम बोलते हैं गुणसूत्र। तो गुणसूत्र का जो स्ट्रक्चर होता है कैसा होता है, इसकी जो संरचना होती है वो कैसी होती है, धागे नुमा संरचना जो होती है जी, इसी की होती है। ठीक है बच्चों, जल्दी से फटाफट से करिए, फटाफट से फटाफट राइट डाउन करिए बच्चों जल्दी से। ठीक है, आगे देखिए अब क्या कहा गया है कि जो ये न्यूक्लियस होता है बच्चों, इस न्यूक्लियस के चारों तरफ एक मेम्ब्रेन होती है, इसको क्या नाम दिया गया है, इसको नाम दिया जाता है न्यूक्लियस प्लाज्मा। क्या कहते हैं इसको? न्यूक्लियस प्लाज्मा। यहाँ देखिए आगे की तरफ चलिए, इसको क्या बोला जाता है? न्यूक्लियस प्लाज्मा बोला जाता है स्टूडेंट्स, न्यूक्लियस प्लाज्मा। इसको हिंदी में बोलेंगे केंद्रिका द्रव्य। क्या बोला जाता है स्टूडेंट्स? इसको हम बोलते हैं केंद्रिका द्रव्य। ठीक है जी। न्यूक्लियस प्लाज्मा, ये न्यूक्लियस मेम्ब्रेन होती है, इसके अंदर होता है न्यूक्लियस प्लाज्मा। ठीक है, इसके अंदर, इसके अंदर होता है, ये मेम्ब्रेन होती है। ये न्यूक्लियस क्या होती है? मेम्ब्रेन। ये न्यूक्लियस मेम्ब्रेन होगी। दोबारा लिखेंगे, न्यूक्लियस, ये मेम्ब्रेन होती है और इसके अंदर जो लिक्विड भरा होता है इसको हम बोलते हैं न्यूक्लियस, न्यूक्लियस प्लाज्मा। ठीक है जी। तो देखिए न्यूक्लियस प्लाज्मा इसके अंदर जो लिक्विड भरा हुआ ये है, और न्यूक्लियस मेम्ब्रेन जो होता है ये क्या होता है, इसके आउटर कवर करके रखता है। जो इसका मतलब जो केंद्रक को चारों तरफ से जो कवर करके रखता है ना, वो क्या होता है दोस्तों? वो होती है आपका क्या चीज? न्यूक्लियस मेम्ब्रेन। और जो केंद्रक के अंदर है उसको हम बोलते हैं न्यूक्लियस प्लाज्मा। ठीक है बच्चों, हाँ जी, जल्दी से राइट डाउन करिए फटाफट से। <clears throat> अच्छा, आपसे पूछने लगे कि जो न्यूक्लियस की मेम्ब्रेन होती है किसकी बनी होती है? न्यूक्लियस मेम्ब्रेन जो होती है, न्यूक्लियस मेम्ब्रेन किसकी बनी होती है? तो इधर देखिए, न्यूक्लियस मेम्ब्रेन, न्यूक्लियस मेम्ब्रेन किसकी बनी होती है? किसकी बनी होती है स्टूडेंट्स? तो ये बनी होती है किसकी? लाइकोप्रोटीन। किसकी बनी होती है स्टूडेंट्स? लाइकोप्रोटीन। विशेष तौर पर ध्यान रखें, जो आपका न्यूक्लियस मेम्ब्रेन है, ये वाली जो है आपको दिख रही है चारों तरफ, ये किसकी बनी होती है जी स्टूडेंट्स? ये बनी होती है लाइकोप्रोटीन की। किसकी बनी होती है? लाइकोप्रोटीन की बनी हुई होती है। अच्छा, न्यूक्लियस जो प्लाज्मा होता है इसके अंदर भी चीज़ें होती हैं, मैंने पहले बता दिया था। न्यूक्लियस जो आपका होता है उसके अंदर भी चीज़ें होती हैं, जिसमें बताया था डीएनए होता है, क्रोमोसोम होता है, केंद्रिका वगैरह जो होती हैं इसी के अंदर होता है। ठीक है जी स्टूडेंट्स, जल्दी से राइट डाउन करिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट से। चलिए बच्चों आगे तरफ चलते हैं। चलिए।
देखिए, जो आपका न्यूक्लियस प्लाज्मा होता है, न्यूक्लियस प्लाज्मा, इसमें क्या क्या होता है? इसमें होता है क्रोमेटिन, ठीक है जी, एक होता है आपका राइबोज होता है इसके अंदर, ठीक है जी, क्रोमेटिन होता है, राइबोज होता है। ये सारी चीज़ें जो होती है किसके अंदर होती हैं, जिसको हम बोलते हैं केंद्रक द्रव्य, ठीक है जी। तो आपसे पूछने लगे कि जो आपका न्यूक्लियस प्लाज्मा जो होता है उसके अंदर क्या क्या होता है बच्चों, तो ध्यान रखना इसके अंदर होता है क्या चीज़, राइबोस या राइबोसोम बोल सकते हैं, राइबो राइबोसोम्स हम कह सकते हैं, ठीक है जी, राइबोसोम कह सक-, कह सकते हैं, ठीक है जी। इसके अंदर होता है क्रोमेटिन, राइबोसोम और थर्ड हम कह सकते हैं एंजाइम भी, ठीक है स्टूडेंट्स, तो ध्यान रखें इस तौर पर। तो मैंने आपको इसके बारे में बताया केंद्रक के बारे में। जो आपका केंद्रक होता है वो कोशिका का सबसे बड़ा भाग होता है। कोशिका खोज करता मैंने बताया था, रॉबर्ट ब्राउन, रॉबर्ट ब्राउन के बारे में बताया था, अठारह सौ इकतीस में उन्होंने खोज की थी, ठीक है जी। कहते हैं कि जो आपका एनिमल सेल का जो केंद्रक होता है वो बड़ा होता है और जो प्लांट सेल का जो न्यूक्लियस जो केंद्रक होता है वो कैसा होता है, वो कैसा होता है, छोटा होता है। उसके बाद मैंने बताया आपको जो आपका, अ, न्यूक्लियस होता है वो क्या होता है, आपका कोशिका के सेंटर में होगा। अच्छा एक और चीज़ सुनिए, मैंने एक चीज़ आपको बताई थी, यहाँ सुनिए, जो आपका न्यूक्लियोलस जो आपको मैंने बताया था, जिसको हम बोलते हैं केंद्रिका, देखिए इसको क्या कहते हैं, जो न्यूक्लियस केंद्रिका है इसको केंद्रक का भी केंद्रक कहते हैं। क्या कहते हैं इसको, क्या बोलते हैं, कोशिका के केंद्रक का ही केंद्रक कहा जाता है, कोशिका के केंद्रक का केंद्रक। जैसे मान के चलो आपकी कोई भी कोशिका है ना, उस कोशिका के अंदर न्यूक्लियस, उस न्यूक्लियस के अंदर होता है, जिसको हम बोलते हैं क्या चीज, केंद्रिका, जिसको हम बोलते हैं न्यूक्लियोलस। क्या बोला जाता है, न्यूक्लियोलस। इसी वजह से कहते हैं भाई साहब कोशिका के केंद्रक का भी केंद्रक किसको कहा जाता है, न्यूक्लियोलस को। किसको कहा जाता है, न्यूक्लियोलस को कहा जाता है, केंद्रिका को कहा जाता है। विशेष तौर पर ध्यान रखें इसके बारे में, ठीक है जी। और ध्यान रखना इसको और क्या कहा जाता है, केंद्रिका को राइबोसोम की फैक्ट्री कहा जाता है। तो क्या कहा जाता है, राइबोसोम, राइबोसोम की फैक्ट्री राइबोसोम की फैक्ट्री किसे कहा जाएगा? किसे कहा जाएगा बच्चों? तो इसको कहा जाएगा, ये कहा जाएगा केंद्रिका को। ध्यान रखना, विशेष तौर पर ध्यान रखना, कोशिका के प्रोटीन की फैक्ट्री तो कहा जाता है राइबोसोम को। किसको कहा जाता है? कोशिका के प्रोटीन की फैक्ट्री राइबोसोम को, परंतु राइबोसोम की फैक्ट्री भी किसे कहा जाता है? केंद्रिका को, क्योंकि ये किसके अंदर होती है? न्यूक्लियस के अंदर होती है। ठीक है जी, तो कोशिका के न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के अंदर भी क्या पाया जाता है? केंद्रिका पाया जाता है। ठीक है बच्चों, तो इसके बाद इसका मतलब आपका जो न्यूक्लियस वाला टॉपिक है, केंद्रक वाला टॉपिक है, वो कंप्लीट होता है। आगे की तरफ चलते हैं बच्चों, अगला टॉपिक की तरफ समझेंगे। देखिए समझेंगे क्या होगा। अगला टॉपिक है आपका, फर्स्ट पार्ट हो गया। सेकंड देखिए आपका जो है वो है माइटोकॉन्ड्रिया। कौन सा है जी? माइटो माइटोकॉन्ड्रिया। ठीक है स्टूडेंट्स, माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में बात करेंगे। देखिए स्टार्ट करते हैं नंबर पॉइंट वन से। माइटोकॉन्ड्रिया के खोजकर्ता, माइटोकॉन्ड्रिया के खोजकर्ता या एक्सप्लोरर ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया, हम क्या कह सकते हैं? एक्सप्लोरर ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये कहे जाते हैं दोस्तों आपका अल्टमैन। कौन कहे जाते हैं स्टूडेंट्स? अल्टमैन। और कब करी थी उन्होंने? अठारह सौ छियासी। वैसे इनका जो टाइम पीरियड है ना वो आपका लगभग 1800, ये कब चलेगा? अठारह सौ, अठारह सौ बयासी से लेकर और 1890 के आसपास चलता है जी। तो फिक्स जो है इनका वो कौन सा? अठारह सौ छियासी। ठीक है जी। देखो माइटोकॉन्ड्रिया के खोजकर्ता तो कौन है? अल्टमैन। अब बात करते हैं हम कि माइटोकॉन्ड्रिया शब्द का नामकरण जो किया था, तो माइटोकॉन्ड्रिया का नामकरण, माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया का नामकरण है जी, नामकरण किसने किया था? तो ये किया था जी बेंडा ने। किसने किया था? बेंडा। ठीक है जी, कौन व्यक्ति था? बेंडा एक व्यक्ति था जिन्होंने किसका नाम किया, क्या नामकरण किया था? माइटोकॉन्ड्रिया का नामकरण किया था। स्टूडेंट्स भाई बच्चों सभी को वीडियो समझ में आ रही है तो भाई वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। भाई आपके इस काम से हमें मोटिवेशन मिलता है, हम आपके लिए इस प्रकार से हेल्पफुल वीडियो प्रत्येक दिन लाते रहेंगे। बच्चों जल्दी से लाइक करिए भाई। बच्चों जो बच्चा लाइव देख रहे हैं ये भी करें, जो बच्चा भाई देख रहा है वो क्या करे भाई, सब्सक्राइब करे चैनल को। चलिए बच्चों आगे तरफ चलते हैं।
आगे देखिए, देखिए माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में देखिए। सबसे पहले क्वेश्चन है कि माइटोकॉन्ड्रिया को, माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया को, माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का रसोई घर कहा जाता है जी। रसोई घर क्या कहते हैं? किचन कहा जाता है, किचन हाउस कह सकते हैं, या हम कह सकते हैं पावर हाउस। अलग अलग तरीके से पूछा सकता है, जिसको हम बोलते हैं ऊर्जा घर। ठीक है जी, रसोई घर कह सकते हैं, पावर हाउस कह सकते हैं। तो माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का रसोई घर, पावर हाउस कहा जाता है। तो ध्यान रखना भाई, हमें जो एनर्जी मिलती है वो किससे मिलती है? रोटियों से। रोटी कहाँ मिलती है? रसोई घर के अंदर। बिजली कहाँ से आती है? पावर हाउस से। तो ध्यान रखना, यदि किसी कोशिका को ऊर्जा की आवश्यकता है तो भाई साहब वो किससे लेगी? माइटोकॉन्ड्रिया से। किससे लेगी? माइटोकॉन्ड्रिया से। आगे चलते हैं, देखिए बच्चों इसमें क्या कहते हैं कि जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर भोजन का, भोजन का क्या होता है? ऑक्सीडेशन होता है बच्चों, ऑक्सीडेशन होता है। ऑक्सीडेशन को बोलेंगे ऑक्सीकरण। इसका मतलब यदि भोजन का ऑक्सीडेशन हो रहा है, टूटना हो रहा है या उसका पचना हो रहा है, तो सेल के किस पार्ट में होता है? माइटोकॉन्ड्रिया के। किसमें होता है भाई साहब? माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। चलिए आगे की तरफ, किसमें होता है? माइटोकॉन्ड्रिया में होता है दोस्तों। आगे तरफ चलिए, देखिए क्या होता है कि कोशिका का, का मतलब सेल का, कोशिका का श्वसन स्थल, कोशिका का श्वसन स्थल किसे कहा जाता है? जो कोशिका होती है ना, वो कहाँ से श्वसन करती है, कहाँ से लेती है, इसका मतलब ऑक्सीडेशन वही होगा। तो कोशिका का श्वसन स्थल किसे कहा जाएगा? ये बच्चों माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाएगा। तो कहा जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया को ही कहा जाएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कोशिका का श्वसन स्थल किसे कहा जाता है? इसे ही कहा जाता है। देखिए एक क्वेश्चन और समझिए, इसमें कहते हैं कि भाई साहब जो आपका माइटोकॉन्ड्रिया होता है, माइटोकॉन्ड्रिया ऊर्जा को ऊर्जा को किसके रूप में, किसके रूप में स्टोर करेगा? भाई किसके रूप में स्टोर करके रखता है एनर्जी को? एनर्जी उसने ऑक्सीडेशन तो कर दिया, भोजन को तो बचाया, परंतु जो एनर्जी होगी उसको क्या करेगा? स्टोर करेगा। वो किसके रूप में करेगा? वो करता है बच्चों एटीपी के रूप में। किसके रूप में? इसकी फुल फॉर्म होती है एडिनोसाइन, एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट। ट्राइफॉस्फेट क्या होती है? एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट इसकी स्पेलिंग होती है, ठीक है जी। एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट विशेष तौर पर ध्यान रखें, adenosine sign triphosphate. ATP full form जो होती है बच्चों वो क्या होती है? एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट होती है। अब देखिए आगे क्या कहते हैं, एटीपी को क्या कहा जाता है? एटीपी को, एटीपी को कोशिका के, एटीपी को कोशिका के ऊर्जा के, ऊर्जा के क्या कहा जाता है? सिक्के कहा जाता है स्टूडेंट। क्या कहा जाता है? ऊर्जा के सिक्के, जिसको हम बोल सकते हैं एनर्जी कॉइन। क्या कहते हैं? एनर्जी कॉइन, ठीक है जी, एनर्जी कॉइन। इसका मतलब जो माइटोकॉन्ड्रिया होगा ये क्या करेगा? ऊर्जा को एटीपी रूप में स्टोर करके रख लेगा। अब जब जब शरीर को एनर्जी की आवश्यकता होगी तो उससे कह देगा भाई साहब दो चार कॉइन हमें दे दे, है ना, तो कॉइन ले लेगा तो एनर्जी आ जाएगी। तो एक ऐसा समय होता है लेते लेते समय जो कॉइन्स होंगे वो क्या हो जाते हैं? खत्म हो जाते हैं। फिर दोबारा से क्या होगा? ऑक्सीडेशन होगा, खाने खाने की जरूरत होगी, और माइटोकॉन्ड्रिया भोजन में क्या करेगा? भोजन को तोड़ेगा, काटेगा, और उसमें क्या होगा? एनर्जी स्टोर होगी। और एनर्जी किसके रूप में स्टोर होगी? एटीपी के रूप में, ठीक है जी। और देखिए बच्चों ये एटीपी होते हैं लगभग आपके कितने एटीपी होते हैं? लगभग होते हैं छत्तीस एटीपी। कितने होते हैं? छत्तीस, ठीक है, अड़तीस भी आपको मिलेगा, एक एरोबिक अनएरोबिक होता है। आगे चलिए स्टूडेंट्स थोड़ा सा और देखते हैं बच्चों। बच्चों सभी को समझ में आ रहा है ना? सभी को समझ में आ रहा है? ठीक है बच्चों, चलते हैं आगे की तरफ। देखिए बच्चों आगे देखिए क्या होता है, माइटोकॉन्ड्रिया में, माइटोकॉन्ड्रिया में कैसा होता है? ऑक्सीश्वसन होता है, ऑक्सीश्वसन होता। माइटोकॉन्ड्रिया में क्या होता है? ऑक्सीश्वसन होता है, जिसको हम बोलते हैं, बोलेंगे एरोबिक रेस्पिरेशन। क्या बोलेंगे? एरोबिक रेस्पिरेशन। इसका मतलब होता है जिसमें O2 प्रेजेंट हो, ठीक है जी। एरोबिक किसे बोलेंगे? ऑक्सी श्वसन किसे बोलेंगे? जिसमें ऑक्सीजन की उपस्थिति हो, ठीक है। और अनएरोबिक क्या होता है? दो तरीके का श्वसन होता है, ऑक्सी श्वसन और अनॉक्सी श्वसन, जिसको हम बोलते हैं एरोबिक और अनएरोबिक। अनएरोबिक होगा तो उसमें ऑक्सीजन की उपस्थिति नहीं होगी, और जो एरोबिक होगा उसमें क्या होगा? ऑक्सीजन की उपस्थिति होती है, ठीक है जी। तो ध्यान रखें। आगे चलिए बच्चों, जल्दी से फटाफट से करते हैं, आगे की तरफ चलिए, आगे की तरफ चलिए। देखिए स्टूडेंट्स और क्या कहते हैं, देखिए माइटोकॉन्ड्रिया को, माइटोकॉन्ड्रिया को क्या कहा जाता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का, कोशिका का सबसे बड़ा दूसरा भाग कहा जाता है। ध्यान रखना, जो आपका, जो आपका सेकंड लार्जेस्ट पार्ट होता है, क्या होता है? सेकंड लार्जेस्ट जो पार्ट होता है, रुकिए, देखिए सबसे बड़ा जो कोशिका का पार्ट होता है मैंने बताया था केंद्रक होता है बच्चों, ठीक है। परंतु दूसरा कोशिका का सबसे बड़ा भाग क्या होता है? वो क्या होता है? माइटोकॉन्ड्रिया होता है मेरे दोस्तों, ठीक है बच्चों, ध्यान रखें इस बात के बारे में। <clears throat> जल्दी से राइट डाउन करिए भाई, फटाफट आगे चलेंगे। चलिए भाई चलेंगे आगे, आगे चलिए स्टूडेंट्स। अब देखिए कहते हैं कि माइटोकॉन्ड्रिया पर एक झिल्ली भी होती है, है ना, डबल झिल्ली होती है। ध्यान रखना माइटोकॉन्ड्रिया क्या होती है? माइटोकॉन्ड्रिया को बाहर की तरफ से घेरने वाली, घेरने वाली क्या होती है? डबल मेम्ब्रेन होती है जी। क्या होती हैं? डबल मेम्ब्रेन होती हैं, जो क्या करती है उसको चारों तरफ से, बाहर तरफ से क्या करती हैं? घेरने का काम करती हैं। किसको? माइटोकॉन्ड्रिया को। आगे देखिए कहते हैं कि सबसे पहले, वैसे हम बात करें आपको आंसर जो लगाना है वो क्या लगाना है कि माइटोकॉन्ड्रिया खोज करता आपको क्या लगाना है? अल्टमैन ही लगाना है। यदि अल्टमैन ना आए तो ध्यान रखना, सबसे पहले यदि मैं बात करता हूं तो सबसे पहले, सबसे पहले माइटोकॉन्ड्रिया को किसने खोजा? सबसे पहले माइटोकॉन्ड्रिया को माइटोकॉन्ड्रिया को किसने खोजा? आपसे पूछने लगे किसने खोजा, तो आपको बताना है कोलिकर। क्या नाम था? क्या नाम था? कोलिकर का नाम का एक व्यक्ति था, ठीक है जी। उन्होंने इसको किसको खोजा था? माइटोकॉन्ड्रिया को सबसे पहले। यदि हम थोड़ी सी और बात करें, माइटोकॉन्ड्रिया को सबसे पहले कहाँ से खोजा गया था या कहाँ से आइसोलेटेड किया गया था, कहाँ से अलग किया गया था, तो देखिए सबसे पहले, सबसे पहले कहाँ से किया गया था? माइटोकॉन्ड्रिया को, माइटोकॉन्ड्रिया को सबसे पहले, सबसे पहले कहाँ से आइसोलेटेड, आइसोलेटेड को बोलेंगे पृथकीकरण, पृथकीकरण किया गया। तो सबसे पहले इस माइटोकॉन्ड्रिया का पृथक्करण कहाँ से किया गया था बच्चों? तो ध्यान रखना, इसका पृथक्करण किया गया था ह्यूमन लीवर। किससे किया गया था? ह्यूमन लीवर से। किससे किया गया था? ह्यूमन लीवर से किया गया था बच्चों। किससे किया गया था? ह्यूमन लीवर से। ठीक है बच्चों, समझ में आ रहा है ना सभी को? जल्दी से फटाफट से भाई साहब जल्दी से रिवाइज करते रहिए, ठीक है जी। तो देखिए <clears throat> देखिए बच्चों, बात करते हैं तो कहाँ से इसको खोजा गया था? तो माइटोकॉन्ड्रिया को जो खोजा गया था सबसे पहले कहाँ से खोजा गया था? तो माइटोकॉन्ड्रिया को, माइटोकॉन्ड्रिया को ह्यूमन लीवर से अलग कह सकते हैं या पृथक्करण कह सकते हैं या आइसोलेटेड कह सकते हैं, आइसोलेटेड किया गया। ठीक है जी, कहाँ से आइसोलेटेड किया गया इसको? ह्यूमन लीवर से आइसोलेटेड किया गया था बच्चों। ठीक है जी, हाँ, विशेष तौर पर ध्यान रखें। ठीक है, और कौन व्यक्ति था जिन्होंने किया था? तो उनका नाम था बेंसले। क्या नाम था? माइटोकॉन्ड्रिया को, माइटोकॉन्ड्रिया को बेंसले, ठीक है, बेंसले ने, बेंसले ने ह्यूमन लीवर से, ह्यूमन लीवर से, लीवर से खोजा। कहाँ से खोजा? ह्यूमन लीवर से खोजा। यहाँ तक समझ में आया होगा सभी को कि माइटोकॉन्ड्रिया को सबसे पहले कहाँ से खोजा गया था? ह्यूमन लीवर से खोजा गया था। ठीक है जी बच्चों, कुछ चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं भाई साहब। आगे देखिए क्या कहता है कि माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर जो आपका वायवीय श्वसन होता है, एरोबिक श्वसन श्वसन है, ठीक है, तो देखिए ऑक्सी श्वसन हम कह सकते हैं, ऑक्सी श्वसन इसके अंदर ही होता है। देखिए मान के चलो हम क्या करते हैं, हमारा जो भोजन होता है हम कह सकते हैं C six H twelve O six ये लेते हैं हम, प्लस में क्या लेते हैं ऑक्सीजन, ग्लूकोज, इसको हम क्या बोलते हैं ग्लूकोज, क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं बच्चों, इसको हम बोलते हैं ग्लूकोज, ठीक है जी, ग्लूकोज। अच्छा ग्लूकोज जो होता है ऑक्सीजन की उपस्थिति में ये क्या होगा, टूटेगा, किस किसमें, तो देखिए जब आपका क्या बनेगा तो कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा, सी ओ टू बनेगा, प्लस में क्या बनेगा एच टू ओ बनेगा, जल बनेगा, प्लस में क्या बनेगा आपका एटीपी। यही एटीपी है जिसको हम बोलते हैं एनर्जी, क्या बोलते हैं एनर्जी या ऊर्जा, और जिसको हम बोलते हैं adenosine triphosphate, adenosine, adenosine tri triphosphate. ठीक है जी। आपसे पूछने लगे कि भाई साहब आपका ऑक्सीश्वसन जो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होता है तो C six H twelve O six plus में ऑक्सीजन की उपस्थिति, और जिसमें क्या बनेगा जो आपका ऑक्सीजन होता है और कार्बन डाइऑक्साइड होता है किसमें कन्वर्ट हो रही है, कार्बन डाइऑक्साइड के अंदर ऑक्सीजन, और उसके बाद क्या हो रहा है इसमें जो जल है वो किसमें, जल के रूप में निकल जाता है, ठीक है, जो क्या बनता है एटीपी, एनर्जी बनती है, और इस एनर्जी को क्या करते हैं हम यूज करते हैं। ठीक है जी बच्चों, तो ध्यान रखना बच्चों, आज मैंने आपको जो टॉपिक करवाया है वो माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में बताया, प्लस में न्यूक्लियस के बारे में बताया है। ठीक है बच्चों, आगे जो पार्ट्स हैं हम अगली वीडियो में आपको कराएंगे। ये वीडियो हम यहीं पर स्टे करते हैं क्योंकि जो वीडियो होगी वो बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाएगी। ठीक है जी बच्चों, तो बच्चों आपको वीडियो अच्छी लग रही है, आपको पढ़ाई समझ में आ रही है, तो भाई साहब वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और भाई साहब इसी वजह से आप जो लाइक करेंगे या शेयर करेंगे, इसी की वजह से आपको क्या होता है, हमें मोटिवेशन मिलता है, और हम इसी प्रकार की आपके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करके इसी प्रकार की वीडियो लाते रहेंगे। और पूरा का पूरा सिलेबस हम विदाउट एनी कॉस्ट के, विदाउट किसी फीस के हम आपको पूरा यूट्यूब पर ऐसे ही पढ़ाएंगे। ठीक है जी, तो जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।